हेलो दोस्तों, वेलकम है हमारे चैनल में। आप अपने चैनल में बहुत अच्छे अच्छे आपके लिए गैजेट्स लेके आते हैं, बहुत बढ़िया बढ़िया आपके लिए रिव्यू लेके आते हैं। गर्मियों का मौसम गाइस देख रहे हैं आप, पसीना कितना ज्यादा निकल रहा है और गर्मियों का मौसम बहुत ज्यादा स्टार्ट हो गया है। इस मौसम में आपको भी चाहिए एक बहुत अच्छा एसी। थंबनेल देख के आप जान गए होंगे कि आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है हमारे जनरल के एसी के बारे में। o general नाम सब जानते हैं, सब सुना है सबने, और सब चाहते हैं कि हमारे पास o general का एसी होना चाहिए। अगर हमें बहुत कूलिंग चाहिए तो o general का एसी लेना चाहिए। तो आज आपको बताने वाले हैं o general के इस लेटेस्ट मॉडल के एसी के बारे में, और खासतौर से ये एसी पूरा इंपोर्टेड है, जो कि बाहर से पूरा इंपोर्ट होता है और India के अंदर सेल होता है। तो गाइज इसीलिए इसके अंदर है कुछ खासियत। इसी खासियत को आज अपने वीडियो में डिस्कस करने वाले हूँ। वीडियो में बने रहिएगा, एंड तक जरूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब तुरंत कर लीजिए। तो गाइज आइए वीडियो शुरू करते हैं। इस टाइम मेरे पास रखा हुआ है, अब तो मेड in India आने लगा है इसका, लेकिन ये एसी की जो हम बात कर रहे हैं ये Heavy Duty AC है o general का, जहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे आपको ये गोल्डन पट्टी मिल जाती है और यहाँ पे जनरल की ब्रांडिंग मिल जाती है। साथ ही साथ यहाँ की इसकी ग्रिल और शिफ्ट कुछ जो ओल्ड ट्रेडिशनल मॉडल है, जो Heavy Duty मॉडल्स होते हैं फॉरेन के वो हैं, क्योंकि इस एसी की अगर पार्टिकुलर बात करें दो टन का ये एक एसी है और ये एसी पूरा इंपोर्ट है, मेड इन थाईलैंड, यानी थाईलैंड के अंदर ये बना हुआ है, मेड इन थाईलैंड है। काफी अच्छा इसका जो अंदर के पार्ट्स हैं वो लगाए जाते हैं, काफी बढ़िया। और साथ ही साथ जो इसका कंप्रेशर होता है, इस कंप्रेशर काफी ज्यादा इसका इफेक्टिव होता है और Heavy Duty होता है। बाहर के टेम्परेचर को झेलने के लिए बना होता है। बाहर का टेम्परेचर अगर बहुत ज्यादा भी गर्म हो जाता है तो भी ये एसी चलता रहता है, जबकि बाकी के एसी की बात करें अगर बहुत सारे ब्रांड्स हैं वहां पे वो एसी ट्रिप हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं। बिल्ड क्वालिटी काफी हल्की होती है अगर इस एसी की और नॉर्मल एसी की बात करें। यहाँ पे आप इसका बैक जो पैनल देख सकते हो काफी हैवी और काफी बढ़िया पैनल है, जो कि इसको बहुत ज्यादा मजबूती प्रदान करता है। साथ ही साथ जो बाहर का एटमॉस्फेयर होता है, जब 50 डिग्री 55 डिग्री तक नॉर्मल एसी जो होते हैं अपने India में वो 48, 45, 47 डिग्री तक बंद हो जाते हैं, जबकि ये एसी 55, 60 डिग्री तक भी काम करता रहता है। इसीलिए इफेक्टिव कूलिंग देता है आपको, बहुत ज्यादा कूलिंग देता है। नो डाउट o general का एसी बहुत अच्छा होता है, ज्यादा कूलिंग देता है, बट अगर प्राइसिंग की बात करें तो वहां पे प्राइसिंग आपको काफी ज्यादा होने वाली है o general के एसी में। अब बात कर लें इसके इंटरनल पार्ट्स की। इंटरनल पार्ट्स के जो इसका कंडेंसर होता है, जो इसका जो कूलिंग कॉइल होता है, इस वाली जाली के पीछे जो लगा होता है, आपने अक्सर अपने घर में एसी सर्विस करते टाइम देखा होगा, वो कंडेंसर काफी ज्यादा लेयर्स में होता है। तीन लेयर्स के अंदर o general के एसी में आता है, जबकि नॉर्मल में दो लेयर्स के अंदर आता है। तो उससे जो गैस होती है उसका जो वे होता है, जो पाथ होता है पूरा काफी ज्यादा बढ़ जाता है और जो हवा गर्म कमरे की मिलती है वो बहुत ज्यादा छूती हुई उसको निकलती है, ज्यादा एरिया को कवर करती है, जिससे हमारा ये एसी ठंडा जल्दी कर देता है। साथ ही साथ अगर कैपिलरी पार्ट की बात करें, कंप्रेशर से जो कैपिलरी होती है जो हीटिंग कॉइल में जाती है, कूलिंग कॉइल में जाती है, वो यहाँ पे आपको फोर फाइव तक मिल जाती है काउंट में। अगर बात करें नॉर्मल एसीज की तो टू कैपिलरी मिल जाती हैं और एसी उसमें, और इसमें आपको पाँच तक एसी कैपिलरी मिल जाती हैं। तो डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है गैस का काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, काफ़ी एक यूनिफॉर्म वे में डिस्ट्रीब्यूशन होता है, जिसकी वजह से आपको ज़्यादा कूलिंग इस एसी के अंदर मिल जाती है। तो गाइस देर ना करते हुए आपको बताते हैं कि o general का एसी इतना ज़्यादा ठंडा क्यों करता है, या फिर ऐसी धारणा बनी हुई है कि अगर o general का एसी लगाएंगे तो कूलिंग ज़्यादा मिलेगी। गाइस सबसे पहले तो हम बात करते हैं अगर प्राइसिंग की, तो o general का एसी आपको अदर एसीज की कंपैरेटिव में बहुत ज़्यादा महंगा मिलता है। यानी अगर आप एक नॉर्मल एसी 1.5 टन की अगर बात करें तो 30,000 की रेंज में जो 1.5 टन का एसी आ जाता है, वहीं जनरल का अगर आप o general ब्रांड का एसी प्रेफर करेंगे तो वो आपका 43-45,000 के अप्रॉक्स आपका 1.5 टन आने वाला है। तो पंद्रह हजार रुपए का काफी फर्क होने वाला है, ये वाला काफी एक बड़ा फर्क है अगर बात करें तो। तो गाइस ये कुछ खासियत थी जो आपको हमने बताई अपने इस एसी के बारे में, यही इसको अलग बनाती है नॉर्मल एसी से। लेकिन अगर प्राइसिंग की बात करें, हमने सबसे पहले आपको बता दिया कि प्राइसिंग में काफी ज्यादा होने वाला है o general ब्रांड का एसी, क्योंकि ये होता है पूरा इंपोर्टेड और इसके जो पार्ट्स अंदर होते हैं काफी अलग होते हैं। अगर आपको बहुत अच्छी कूलिंग चाहिए, प्राइस इशू नहीं है आपके पास, तो नो डाउट आपको यही एसी लेना चाहिए o general. लेकिन अगर आप एक बजट एसी और जनरल एसी लेना चाहते हैं तो उन एसी की भी लिस्ट हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, कुछ सिलेक्टेड एसी की, वहां जाके आप उस लिंक से परचेज कर सकते हैं और इस वाले एसी का भी लिंक आपको मिल जाएगा। अब बता दें आपको कि आजकल इस बार जो मार्केट में चल रहा है, दो तरह के o general के एसी चल रहे हैं, एक मेड in India और एक होता है मेड इन थाईलैंड। तो अगर आपको बहुत ज्यादा इफेक्टिव चाहिए तो 2022 का ये मॉडल आप ले सकते हो। अगर आपको normal made in India AC चाहिए तो 2023 का आप o general का मॉडल ले सकते हो। वो भी डिस्क्रिप्शन में आपको सारी चीजें मिल जाएंगी, वहां जाके आप परचेस कर सकते हो। वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा और हमारे इंस्टाग्राम पे आप हमें फॉलो करके डीएम कर सकते हो अगर किसी की कोई क्वेरी है आपके मन में। तो गाइस मिलते हैं नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, किसी नए एसी के लिए।